हेलो नमस्ते एवरीवन, मैं हूं Vinod Pareek और आप सभी का हमारे channel Verbal English with Vinod में स्वागत है। दोस्तों, क्या आपको कभी ऐसा लगा है कि आप इंग्लिश बात तो कर पा रहे हैं लेकिन जो इम्प्रेशन आप जमाना चाहते हैं, जो अट्रैक्शन आपको मिलनी चाहिए वो नहीं मिल रही है? दोस्तों, कई लोगों की ये समस्या रही है और इसी समस्या को ध्यान में रखकर हम आपके लिए वीडियो लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम आपको 10 useful Idioms और एक्सप्रेशंस यानी मुहावरे सिखाएंगे जिनको इस्तेमाल कर कर आप अपनी रोज़मर्रा की इंग्लिश को और बेहतर और इम्प्रेसिव बना सकते हैं। फ्रेंड्स, अभी तक आपने हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को अंत तक देखें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे ज़रूर लाइक कीजिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारा video. Hello everyone, let's start our session. दोस्तों, हमारा आज का पहला इडियम है Come what may. Come what may का हिंदी में मतलब होता है चाहे कुछ भी हो जाए। इस फ्रेज का यूज़ हम तब करते हैं जब आपको कोई काम करना है तो बस करना है, या आप किसी से कोई वादा करते हैं कि मुझे यह काम करना ही है। तो चलिए दोस्तों, इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। पहला एग्जाम्पल है, मैं उससे बात नहीं करूँगा चाहे कुछ भी हो जाए। इंग्लिश ट्रांसलेशन होगा, I will not talk to her come what may. दूसरा एग्जाम्पल है, उसने वादा किया है कि वह इस बार परीक्षा में पास हो जाएगी चाहे कुछ भी हो जाए। इंग्लिश ट्रांसलेशन होगा, she has promised that she will pass this time come what may. दोस्तों, आप Come what may को सेंटेंस के स्टार्टिंग में भी लगा सकते हैं और एंड में भी लगा सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर, come what may I will not talk to her. समझ में आया दोस्तों? हमारा दूसरा इडियम है A rainy day. इसका हिंदी में मतलब होता है कठिनाई या ज़रूरत का समय। इस फ्रेज़ का यूज़ हम ज़रूरत के समय पैसों की बचत करने के लिए करते हैं। एग्जाम्पल्स हैं, तुम्हें कठिनाई के समय के लिए पैसे जमा करना चाहिए। इंग्लिश ट्रांसलेशन होगी, you should save money for a rainy day. दूसरा एग्जाम्पल है, मुझे तालाबंदी में कोई परेशानी नहीं हुई क्योंकि मैंने कठिनाई के समय के लिए पैसे बचा रखे थे। ट्रांसलेशन होगा, I did not face any problem during lockdown because I had saved money for a rainy day. ठीक है दोस्तों, let's move on to next idiom. हमारा तीसरा इडियम है Far and wide, जिसका हिंदी मतलब होता है दूर दूर तक। फ्रेंड्स, इस इडियम का यूज़ हम दूरी या डिस्टेंस बताने के लिए करते हैं। तो चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। पहला एग्जाम्पल है, उन्होंने खोए हुए बच्चे को दूर दूर तक तलाश किया लेकिन उसे नहीं ढूंढ पाए। इंग्लिश ट्रांसलेशन होगी, they searched far and wide for the missing child but could not find him. दूसरा एग्जाम्पल है, उसकी ख्याति दूर दूर तक फैल गई या फैल चुकी है। इंग्लिश ट्रांसलेशन होगी, his fame has spread far and wide. Understand friend? Let's move on to next idiom. हमारा चौथा इडियम है A fair weather friend, जिसका हिंदी का मतलब होता है सुख का साथी। दोस्तों, इस फ्रेज का यूज़ हम उस दोस्त या व्यक्ति के लिए करते हैं जो सिर्फ सुख के समय में साथ होता है, ना कि बुरे वक्त में। Let's see examples. पहला एग्जाम्पल है, मैं एक सच्चे या वफादार दोस्त की तलाश कर रहा हूँ, ना कि तुम जैसे सुख के साथी की। इंग्लिश ट्रांसलेशन होगी I am looking for a loyal friend, not a fair weather friend like you. दूसरा एग्जाम्पल है, जॉन केवल सुख का साथी है। इंग्लिश ट्रांसलेशन है, John is just a fair weather friend. ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे इडियम की ओर। हमारा पांचवा इडियम है On cloud nine और seven, जिसका हिंदी मतलब होता है बहुत ज़्यादा खुश होना। दोस्तों, इस इडियम का यूज़ हम बहुत ज़्यादा खुश होने पर करते हैं। फ्रेंड्स, हम कई बार ऐसा कहते हैं कि वह तो सातवें आसमान में उड़ रहा है, यानी वह बहुत खुश है। एग्जाम्पल्स देखते हैं फ्रेंड्स। पहला एग्जाम्पल है, नौकरी मिली जब से सिमरन बहुत ज़्यादा खुश है। एग्जाम्पल का ट्रांसलेशन है, Simran is on cloud nine since she got a job. दूसरा एग्जाम्पल है, मैच जीतने के बाद वह सातवें आसमान पर था। He was on cloud nine after winning the match और having won the match he was on cloud nine. ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं छठवें इडियम की ओर। हमारा सिक्स्थ फ्रेज है Hearsay, जिसका हिंदी मतलब होता है कही सुनी बातें जो सच नहीं है या सच नहीं होती। दोस्तों, इस फ्रेज का यूज़ हम तब करते हैं जब आपसे कोई कुछ कहे और आप उसे नहीं मानकर कहते हैं कि कही सुनी बातों पर विश्वास नहीं करना चाहिए। कुछ और एग्जाम्पल्स है दोस्तों। पहला एग्जाम्पल है, हम किसी को कही सुनी बातों पर आंक नहीं सकते हैं। इंग्लिश ट्रांसलेशन होगी, वी कांट जज any one on the basis of hearsay. दूसरा एग्जाम्पल है, मैं कही सुनी बातों पर विश्वास नहीं करता। इंग्लिश ट्रांसलेशन होगी, I don't believe on hearsay. ठीक है दोस्तों, let's move on to seventh idiom. हमारा सेवेंथ इडियम है Blow one's own trumpet, जिसका हिंदी मतलब होता है अपनी तारीफ खुद ही करना। फ्रेंड्स, कोई व्यक्ति अगर खुद अपनी तारीफ करता हो या कर रहा हो तब इस इडियम का यूज़ करते हैं। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। पहला एग्जाम्पल है, उसे खुद ही अपनी तारीफ करने की आदत है। इंग्लिश ट्रांसलेशन होगी, he has the habit of blowing his own trumpet. दूसरा एग्जाम्पल है, मैं उसे नज़रअंदाज करता हूँ क्योंकि वह खुद ही अपनी तारीफ करता है। इंग्लिश ट्रांसलेशन होगी, I avoid him because he blows his own trumpet. Okay friends, let's move on to eighth. हमारा एट्थ इडियम है Every nook and corner, जिसका हिंदी मतलब होता है कोना कोना या हर जगह। गाइस, कई बार आपने सुना होगा किसी को कहते हुए कोना कोना, चप्पा चप्पा। जैसे मैं इस शहर का चप्पा चप्पा या कोना कोना जानता हूँ। इस सिचुएशन में हम Every nook and corner का यूज़ करते हैं। चलिए कुछ एग्जाम्पल से इसको समझते हैं। पहला एग्जाम्पल है, मेघा ने घर का कोना कोना ढूंढ लिया। इंग्लिश ट्रांसलेशन होगी, Megha searched every nook and corner of the house. दूसरा एग्जाम्पल है, मुझे शहर का हर नुक्कड़ या कोना कोना याद है। इंग्लिश ट्रांसलेशन होगी, I remember every nook and corner of the city perfectly well. ठीक है, हमारा नाइन्थ फ्रेज है Lame excuse, जिसका हिंदी मतलब होता है झूठा बहाना।
फ्रेंड्स, इस फ्रेज का यूज़ हम तब करते हैं जब कोई झूठा बहाना बनाता है। मान लीजिए कोई ऑफिस लेट पहुंचता है और बॉस से लेट होने की वजह कहता है कि रास्ते में बाइक ख़राब हो गई थी, लेकिन लेट किसी और कारण से हुआ है। ऐसे बहानों को Lame excuse कहते हैं। एग्जाम्पल्स हैं। पहला एग्जाम्पल है, आनंद हमेशा अपनी देरी के लिए झूठे बहाने बनाता है। इंग्लिश ट्रांसलेशन होगी, Anand always makes lame excuses for his delay. दूसरा एग्जाम्पल है, वह कल झूठे बहानों के साथ अभ्यास करने आने वाला है। इंग्लिश ट्रांसलेशन होगी, he is going to come to practice with some lame excuses tomorrow. Okay friends, let's move on to next. Friends, हमारा लास्ट और टेंथ इडियम है An apple of discord, जिसका हिंदी मतलब होता है झगड़े या कलह की जड़ या वजह होना। फ्रेंड्स, इस इडियम का यूज़ हम उस व्यक्ति के लिए करते हैं जो किसी झगड़े या फसाद की जड़ या कारण हो। हम कई बार इस तरह के सेंटेंसेस को सुनते हैं जैसे तुम ही उन दो भाइयों के बीच झगड़े की जड़ हो। ठीक है फ्रेंड्स, कुछ और एग्जाम्पल से समझते हैं। पहला एग्जाम्पल है, पुश्तैनी संपत्ति तीनों भाइयों के बीच झगड़े या कलह की जड़ बन गई। इंग्लिश ट्रांसलेशन होगी, the ancestral property become an apple of discord among the three brothers. Second example है, पानी का बंटवारा दोनों राज्यों के बीच झगड़े की जड़ रहा है। इंग्लिश ट्रांसलेशन होगी, the water sharing has been the apple of discord between the two states. ठीक है दोस्तों, सो गाइस बस इतना ही इस सेशन में। आप इन सभी IDIOMS और PHRASES को रेगुलर प्रैक्टिस करें, खुद से सेंटेंसेस बनाएं और अपने रेगुलर कन्वर्जेशंस में इनका यूज़ करें। कांस्टेंट प्रैक्टिस करने से ही यह आपको अच्छे से याद हो जाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को यह टॉपिक पसंद आया होगा। मैं जल्दी इस तरह के कुछ और वीडियोस लेकर आऊँगा जिसमें हम कुछ और नए नए IDIOMS और PHRASES को सीखेंगे। That's all friends, please do take care of yourself until then.